हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम जानकारी लेंगे orasmuth 4x tablet के बारे में। दोस्तों, अक्सर आपने कई सारे लोगों को देखा होगा या ज़िंदगी में कभी ना कभी आपको इन चीज़ों का सामना करना पड़ा होगा, जैसे आपके मुंह के अंदर छाले हो गए हों, वाइट वाइट स्पॉट पड़ गए होंगे, इसके अलावा रेसेस जैसे वाइट वाइट चदरा जैसी परत पड़ गई होगी, आपको खाने में दिक्कत, पीने में दिक्कत, कोई तीखा चीज़ खाते हैं तो आपको दर्द होना, बर्निंग होना, ये कई ऐसी समस्या का सामना आपको करना पड़ा होगा। सो दोस्तों, इन्हीं चीज़ों को देखते हुए आज की इस वीडियो में हम जानकारी लेंगे orasmuth 4x tablet के बारे में। दोस्तों, इस टैबलेट के बारे में पूरी जानकारी लेंगे। उससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं, इसी प्रकार से इंफॉर्मेटिव वीडियो देखना चाहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल का आइकन को प्रेस करिएगा। तो दोस्तों, चलते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। जैसा कि आज की इस वीडियो में हम जानकारी ले रहे हैं orasmuth 4x tablet के बारे में। दोस्तों, सबसे पहली बात तो आप यह समझिए कि यह जो orasmuth 4x tablet होती है, यह दोस्तों 10 टैबलेट के स्ट्रिप के फॉर्म में अवेलेबल होती है। बेसिकली इसके अंदर चार कंपोनेंट्स पाए जाते हैं, चार प्रकार के तत्व पाए जाते हैं जो कि इस टैबलेट में पाए जाते हैं। सबसे पहला जो तत्व होती है दोस्तों, riboflavin, folic acid, niacinamide, इसके अलावा lactic acid bacillus. ये चार कंपोनेंट्स को मिला करके इस orasmuth 4x tablet को बनाया गया है। दोस्तों, अक्सर जब हमारे मुंह के अंदर छाले पड़ते हैं, वाइट वाइट स्पॉट पड़ते हैं, फफोले पड़ जाते हैं, जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे, ये सारी कंडीशन जब होती है किसी व्यक्ति को, किसी मरीज को, तो ये सारी कंडीशन होने के कई सारे कारण भी हो सकते हैं। जैसे किसी इंसान को मुंह के अंदर फंगल इन्फेक्शन हो गई हो, जिसकी वजह से भी यह हो सकती है। किसी प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गई हो, जिसकी वजह से भी यह हो सकती है। इसके अलावा यदि आप किसी चीज़ को खाते हैं या किसी खाना से आपको एलर्जी हो गई है, या आप स्मोकिंग करते हैं, धूम्रपान करते हैं, ये कारण से भी दोस्तों आपके मुंह के अंदर फफोले यानी छाले पड़ जाते हैं। इसके अलावा अगर आपके बॉडी के अंदर विटामिन बी ट्वेल्व की डिफिशियंसी यानी कमी हो गई हो, जिसकी वजह से भी यह mouth ulcer या स्टोमाटाइटिस की शिकायत व्यक्ति में देखी गई है। इसके अलावा दोस्तों आप यूं समझिए, यह चीज़ें जब होती है, अगर आपके पेट के अंदर एसिडिटी ज़्यादा बनने लगी है, गैस ज़्यादा बनने लगी है, यह भी कारण बन सकती है आपके मुंह के अंदर छाले होने के। इसके अलावा यदि आप अंग्रेजी दवाइयों का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन कर रहे हैं तो यह भी एक कारण हो सकता है कि अगर आपके मुंह में छाले पड़ गए हों। तो ओवरऑल ये सारी कंडीशन में अगर आप किसी कंडीशन से गुजर रहे हैं और आपके मुंह के अंदर छाले पड़ गए हैं, वाइट वाइट फफोले पड़ गए हैं, जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे हैं, तो ये कारण बन सकती है। ओवरऑल दोस्तों इन सारी चीज़ों को ट्रीट करने के लिए इस orasmuth 4x tablet का इस्तेमाल किया जाता है। बेसिकली दोस्तों इसका जो डोजेज होते हैं आप यूँ समझिए एक टैबलेट सुबह में, एक टैबलेट शाम में इसका डोजेज लिए जाते हैं। इसके अलावा कुछ परहेज भी रखनी होती है। अगर कोई भी व्यक्ति नशा करता है तो उस व्यक्ति को नशा बंद करना है। ज़्यादा दवाइयों का सेवन कर रहा है जिसकी वजह से ये सारे कंडीशन हो रही है तो उन दवाइयों को बंद करना है। ज़्यादा गैस बन रही है पेट में तो गैस की मेडिसिन लेनी है और पानी ज़्यादा ज़्यादा पीना है। ये सारे कंडीशन परहेज करना है। इसके अलावा मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, जब भी ये चीज़ें व्यक्ति को होती है तो वो तीखा चीज़ें खाता है यानी मिर्च मसाला का सेवन करता है तो उस व्यक्ति को दर्द होता है, बर्निंग होता है, काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो आप तीखा चीज़ें बिल्कुल भी ना खाएं, सादा भोजन करें, हो सके तो फल फ्रूट का सेवन करें। इसके अलावा इस टैबलेट का डोजेज सही तरीके से ले। ये दोस्तों मैंने आपको डोज बताया। इसके अलावा आपको साइड इफेक्ट किसी प्रकार का देखने को मिल रही है तो दोस्तों इस टैबलेट को लेना बंद करें, नज़दीकी डॉक्टर में संपर्क जरूर करें। तो दोस्तों ओवरऑल आज की इस वीडियो में हमने जानकारी लिया orasmuth 4x tablet के बारे में। यह आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगी। 50 से 60 रुपए के एमआरपी में 10 टैबलेट का आपको स्ट्रिप मिल जाएगी। तो दोस्तों सही तरीके से इस्तेमाल करें। आपने यूज जाना, डोज जाना, साइड इफेक्ट जाना, कॉन्ट्रा इंडिकेशन जाना, इसके साथ ही किन कारणों की वजह से आपके मुंह में स्टोमाटाइटिस यानी अल्सर हो जाती है वो कारण जाना। सो दोस्तों इसी प्रकार से इंफॉर्मेटिव हेल्पफुल वीडियो चाहते हैं, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को प्रेस करें। बाकी बात दोस्तों मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए wish you all the best. धन्यवाद।